हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल Kosi Study पर। दोस्तों, इससे पीछे वाले वीडियो में हम लोगों ने 173 तक के ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देख चुके थे। चैप्टर है आपका बुद्धि अध्याय। यदि आपने पीछे वाले चैप्टर को अभी तक नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप उन्हें भी वॉच कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, दो जुड़वा भाइयों में से एक को सामाजिक आर्थिक रूप से धनाढ्य परिवार द्वारा गोद लिया गया, जबकि दूसरे को एक निर्धन परिवार द्वारा। एक वर्ष के बाद उनके बुद्धि लब्धांक के बारे में निम्नलिखित में से क्या अवलोकित होने की सर्वाधिक संभावना होगी? तो इसका सही आंसर आपको चूज करना है। ये पहला ऑप्शन है आपका धनी सामाजिक आर्थिक वाला परिवार में जो लड़का गया था वह निर्धन परिवार वाला लड़का से अधिक अंक प्राप्त करेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको क्वेश्चन कर रहा है बुद्धि लब्धांक के बारे में क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर आपको विचार करना होगा। तो दूसरा पढ़िए आप, सामाजिक आर्थिक स्तर बुद्धि लब्धांक को प्रभावित नहीं करता, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सामाजिक स्तर चाहे कोई भी हो, आर्थिक स्तर चाहे कोई भी हो, लेकिन बुद्धि लब्धांक को प्रभावित नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको लगता है कि कक्षा में कुछ बच्चे तेज गति से सीखते हैं और कुछ धीमी गति से, इस परिस्थिति में आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन, तेज गति से सीखने वाले बच्चों को आगे बढ़ने देंगे, बिल्कुल भी नहीं, वो बढ़ रहे हैं लेकिन उनके साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि जो कमज़ोर है वो भी आगे बढ़े। धीमी गति से सीखने वाले बच्चों पर कोई ध्यान नहीं देंगे, यह भी बिल्कुल गलत है। इस बात पर कोई ध्यान ही नहीं देंगे, यह तो बिल्कुल ही गलत है। चार का पढ़ लीजिए, तेज गति से सीखने वाले बच्चों की सहायता धीमी गति से सीखने वाले बच्चों को सिखाने हेतु लेंगे, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जब तक तेज वाल तेज बच्चे जो भी हैं इंटेलिजेंट, अगर वो धीमी गति से सीखने वाले बच्चों को सहायता नहीं करेंगे तो बच, धीमी सीखने वाले बच्चे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो चार का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है? पहला ऑप्शन, वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। तो भाई बताइए, जो बुद्धिमान बच्चे होंगे क्या वो रटने की क्षमता रखेंगे? बिल्कुल नहीं, वो समझने की क्षमता रखेंगे, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करने की क्षमता रखेंगे। तो एक का जो है बिल्कुल सही हो जाएगा क्वेश्चन के अनुसार, ये रटने वाले बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि की परिभाषा नहीं है? बुद्धि की परिभाषा नहीं है तो बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, बिल्कुल सही है। बुद्धि ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है, यह भी सही है। जीवन की अपेक्षाकृत नवीन परिस्थितियों से अपना सामंजस्य करने की योग्यता ही बुद्धि कहलाती है, यह भी सही है। राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक शक्ति को प्राप्त करने के लिए उक्त बुद्धि है, बिल्कुल गलत है। चार का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि चार का जो ऑप्शन दिया गया है यह बुद्धि की परिभाषा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आजकल बुद्धि परीक्षण का उपयोग शिक्षा जगत में हो रहा है। बुद्धि परीक्षण का निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग बालक के विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है? बालक के विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है। पहला है ऑप्शन आपका शैक्षिक मार्गदर्शन। क्या यह शैक्षिक मार्गदर्शन विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है? बिल्कुल सही है। शैक्षिक मार्गदर्शन विकास में अपना बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका बुद्धि परीक्षण के परिणाम के आधार पर अधिक बुद्धि लब्धि वाले बालक पर अन्य बालकों की तुलना में अधिक ध्यान देना बिल्कुल गलत है ये। यानी कि ऐसा नहीं है कि जो अधिक अंक लाया है उसके तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे और जो कम अंक लाया है उसके तरफ कम ध्यान देंगे। तो दो नंबर का आंसर क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाएगा, यह विकास के दृष्टिकोण से सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक ही कक्षा शिक्षण का निष्पादन भिन्न भिन्न होता है, निम्नलिखित में से कौन सा इसके कारण के लिए उत्तरदायी हो सकता है? छात्रों की बुद्धि में अंतर, या फिर छात्रों की अभिप्रेरणा में अंतर, या फिर छात्रों की रुचि में अंतर, या फिर छात्रों की शारीरिक शक्ति में अंतर। इसका सही आंसर आपको चूज करना है, तो इसका हो जाएगा सही आंसर छात्रों के बुद्धि में अंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस कथन से बुद्धि एवं बुद्धि परीक्षण के महत्व का पता चलता है? बुद्धि एवं बुद्धि परीक्षण के महत्व का पता चलता है। पहला ऑप्शन है आपका व्यावसायिक मार्गदर्शन में बुद्धि परीक्षण की अहम भूमिका होती है, यह भी सही है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका बुद्धि परीक्षणों द्वारा प्रत्येक छात्र की सही उन्नति के मार्ग को प्रशस्त किया जा सकता है, यह भी सही है। अनुसंधान के विभिन्न घटकों का चयन करना तो बुद्धि भी एक आधार होता है, यह भी सही है। जब तक बुद्धि नहीं रहेंगे तब तक अनुसंधान के मेन घटक क्या होना चाहिए, हम उसका चयन कैसे करेंगे, संभव नहीं है, ताकि कम से कम त्रुटि हो। तो इसका मतलब तीनों सही हो जाएगा, तो इसका मतलब चार का सही आंसर हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आजकल बुद्धि परीक्षण का उपयोग शिक्षा जगत में व्यापक रूप से हो रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा जगत में बुद्धि परीक्षण के सदुपयोग का एक उदाहरण है? पहला ऑप्शन है आपका बुद्धि परीक्षण के आधार पर छात्रवृत्ति सुनिश्चित करना, हाँ यह भी सही है। पहला दूसरा ऑप्शन है आपका बुद्धि परीक्षण के आधार पर छात्रों के लिए अधिगम प्रणाली का भी चयन करना, यह भी सही हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका बुद्धि परीक्षण के आधार पर छात्रों को परामर्श देना, यह भी सही हो जाएगा। इसका मतलब एक दो तीन तीनों सही हो जाएगा, यानी कि चार का सही आंसर हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के मुख्य समर्थक थॉर्नडाइक थे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस सिद्धांत के अनुरूप है? इस सिद्धांत के अनुरूप होगा उसको आपको चूज करना है। पहला ऑप्शन है आपका बुद्धि कई तत्वों का समूह होती है और प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यता निहित होती है, यह बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि थॉर्नडाइक के अनुसार यह कथन सही हो जाएगा कि बुद्धि कई तत्वों का समूह होता है। थॉर्नडाइक ने कहा था बहु बहुकारक सिद्धांत में, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत में। इसको हम लोगों ने थ्योरी चैप्टर में देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं। यदि आप वो अभी तक थ्योरी चैप्टर इसका नहीं पढ़े हैं तो part one, part two, part third अवश्य देख लें।
और प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यता निहित होती है। तो एक का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत क्या है? पहला ऑप्शन है आपका कई बुद्धि कई तत्वों का समूह होती है, यह तो सही है, और प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यता निहित होती है। तो नेक्स्ट ऑप्शन को भी पढ़ लेते हैं, एक से अधिक ऑप्शन सही होगा तो इसमें से हम लोगों को चूज करना होगा कि जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, सबसे ज़्यादा प्रभावी होगा, उसको चूज करना। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, कुछ मानसिक क्रियाओं में एक प्रमुख तत्व समान रूप से विद्यमान होता है, जो उन क्रियाओं के कई ग्रुप होते हैं उनमें अपना प्रमुख एक तत्व होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, व्यक्ति का बौद्धिक व्यवहार अनेक स्वतंत्र योग्यताओं पर निर्भर करता है, किंतु इन स्वतंत्र योग्यताओं का क्षेत्र सीमित होता है। बिल्कुल गलत है यह भी। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका चौथा, सभी प्रकार के मानसिक कार्यों में दो प्रकार की मानसिक योग्यताओं की आवश्यकता होती है। यह बिल्कुल सही हो जाएगा, बहुत ये द्विकारक सिद्धांत के अनुसार। पहला है आपका सामान्य मानसिक योग्यता, दूसरा है आपका विशिष्ट मानसिक योग्यता। इस तरह से चार का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक अच्छे शिक्षक के रूप में व्यक्ति को बुद्धि परीक्षण के परिणाम जानने के बाद निम्नलिखित में से किस व्यवहार से बचना चाहिए हम लोगों को? इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका दिया हुआ है कि परिणाम के आधार पर सुधार के लिए परामर्श देना, तो यह तो इससे यह तो बनता है कि सुधार के लिए परामर्श देना। किस व्यवहार से बचना चाहिए हमको, वो आपको चूज करना है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर चलेंगे तो लगभग लगभग आपका सेवेंटी प्लस परसेंट आपका सही जाएगा। आप अपने ऊपर लेकर के क्वेश्चन को पढ़िए और पॉजिटिव डायरेक्शन में सोचिए। दूसरा, जैसे कि हम ऑप्शन पढ़ रहे हैं, परिणाम के आधार पर कम बुद्धि वाले बच्चों का चयन करके उन्हें का, कठिन कार्य के लिए रोकना, तो यह विरोधाभास है। तो इस तरह से दो का सही आंसर हो जाएगा। इस व्यवहार, दो नंबर के ऑप्शन में जो व्यवहार दिया गया है, इस व्यवहार से बचना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको अपनी कक्षा में दो मंद बुद्धि बच्चों को बैठाने के लिए बोला गया है, आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन, उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार करेंगे, बिल्कुल गलत है। चूँकि कक्षा जो है समावेशी चल रहा है और समावेशी कक्षा में है कि सभी बच्चे को एक साथ एक रूप में एक तरह एक ही छत के नीचे शिक्षा दिया जाए समान रूप से। दूसरा ऑप्शन है आपका, प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी किसी और कक्षा जो मंद बुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चल रही है उसमें बैठने के लिए बोलेंगे, तो यह भी बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे, यह बिल्कुल सही हो जाएगा आपका पॉजिटिव यह आंसर आ रहा है। ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक को हम लोगों को सीखना चाहिए ताकि मंदबुद्धि बालक भी सीख सके। उपरोक्त इनमें से कोई नहीं, तो इस तरह से तीन नंबर का सही आंसर हो जाएगा।
इस तरह से आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली घंटी को बजाना मत भूलिएगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।